हेलो दोस्तों, हमारे इस ओपन किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ओपन किचन में आज बनने जा रहा है खिला खिला matar pulao. एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल बनेगा, जैसे शादी ब्याह में एक एक दाने खिले खिले बनते हैं, बिल्कुल वैसे ही बनेगा। तो इसे बनाने के लिए मैंने एक कप बासमती चावल लिया है। चावल को धोने के बाद 10 मिनट तक इसे पानी में भिगो के रख देंगे। इसके बाद ही इसका पुलाव बनाएंगे। तो पुलाव खाने का मज़ा तो देसी घी में ही आता है। तो दो बड़ा चम्मच देसी घी कुकर में डालेंगे। घी के गर्म होते ही इसमें कुछ खड़े मसाले डालेंगे। थोड़ा सा इसमें मैं काजू डाल रही हूँ। जैसे ही काजू का कलर चेंज हो जाए, इसमें कटा हुआ मिर्च और अदरक डालेंगे। दो मीडियम साइज़ का कटा हुआ प्याज डालेंगे। प्याज को भूनना नहीं है, सिर्फ कलर चेंज होने तक पकाना है। इसके बाद इसमें मैंने एक छोटी कटोरी मटर के दाने डाल दिए हैं। एक छोटा चम्मच मैंने गरम मसाला डाला है, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इसमें चावल डालेंगे। चावल डालने के बाद तुरंत पानी नहीं डालना है, क्योंकि हमें एकदम खिला खिला matar pulao बनाना है। तो दो मिनट तक इसे कुकर में ऐसे ही हाई फ्लेम पर चलाते हुए भूनेंगे। इसके बाद इसमें पानी डालेंगे। तो मैंने एक कप चावल लिया था, उसी कप से मैंने दो कप पानी डाल दिया है। स्वाद के अनुसार आप इसमें नमक डालें। कुकर का ढक्कन बंद करेंगे और एक सीटी आने तक पकाएंगे। जब तक हमारा कुकर ठंडा हो रहा है, चलिए तब तक पुलाव के साथ खाने के लिए रायता बना लेते हैं। तो दही में मैंने कद्दूकस किया हुआ खीरा डाला है। इसमें भुना हुआ जीरा पाउडर, काला नमक, सादा नमक, हरा मिर्च और हरा धनिया डाल करके मिक्स करेंगे। ये हमारा रायता तैयार हो गया है। इधर हमारा कुकर से प्रेशर निकल चुका है। इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे, मिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं एकदम खिला खिला ये हमारा matar pulao खाने के लिए तैयार है। इसमें से खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। तो आप इसे अपने घर में ज़रूर बनाएं। आपसे नई रेसिपी के साथ ओपन किचन में बहुत जल्द मिलते हैं। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।